नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सैंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अभी तैयारी कर रहे हैं सेटल्ड होने के लिए। इनके परिवार में बहुत लोग सेटल्ड हो चुके हैं, इवन सब लोग सेटल्ड हो चुके हैं। अब इनको जानना है कि इनका सेटलमेंट कब आएगा। थोड़ा दुख होता है देख के इनको कि ये भी सेटल्ड हो जाते हैं, अच्छे वे में दुख होता है कि इनमें क्या कमी थी, ये भी सेटलमेंट चाहते हैं और कौन नहीं चाहता। तो उसी पर इनको जानना है कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, सेटलमेंट कब होगा, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे महत्वपूर्ण विषय पर जानना है। ऐसे बहुत से लोग होंगे जिनके लाइफ में ये एक विडंबना होगी, ये एक समस्या होगी, ये एक परेशानी होगी कि वो लाइफ में सेटल नहीं हो पाए किसी कारणवश, और उनको इस ये मन में बड़ी घबराहट सी होती है, बड़ी बेचैनी से होती है, बड़ी तकलीफ होती है कि उनके परिवार में या उनके उनके आस पड़ोस में या उनके दोस्त मित्र सब सेटल हो गए हैं, उनके ज़िंदगी पर सेटलमेंट कब आएगा। अब ये सैंतीस वर्ष के हो गए हैं, आयु भी कोई रखी नहीं है, आयु भी बहुत ज़्यादा हो गई है। या तो इस उम्र तक करोड़पति बन जाओ या फिर एक अच्छी नौकरी में चले जाओ। सेटलमेंट का अर्थ तो वही होता है। At the end of the day आपके जीवन के लास्ट समय में पैसा ही मायने रखता है। आप किसी के लिए कार्य कर रहे हैं, किसी के अधीन कार्य कर रहे हैं, किसी संस्था में कार्य कर रहे हैं, कोई व्यापार कर रहे हैं तो धन के लिए ही कर रहे हैं, एक अच्छी जिंदगी के लिए ही कर रहे हैं। तो या तो पैसा कमा के सेटलमेंट प्राप्त कर लो या फिर नौकरी करके सेटलमेंट प्राप्त कर लो। तो कब होगा वो चीज़? हालाँकि पैसा कमा रहे हैं और कहीं ना कहीं अधिकारी बनने के लिए प्रयासरत भी है। तो ये जानना चाहते हैं क्या इनके ज़िंदगी में वो मोड़ आएगा जिस समय ये खुद के लिए और खुद में प्राउड महसूस कर पाए? तो डेफिनेटली आएगा। कौन बोलता है नहीं आएगा। आपके लाइफ में सेटलमेंट भी होगा, आपके लाइफ में तरक्की भी होगी, आपके लाइफ में ग्रोथ भी होगा। लोग आपको देख के कहेंगे भी कि देर आया दुरुस्त आया, ईश्वर के घर में अंधेर है, ईश्वर के घर में देर है अंधेर नहीं है। तो अंधेर अंधेरे में रहने की आवश्यकता नहीं है, परेशान और हताश होने की आवश्यकता नहीं है। आपके जीवन में तरक्की होगी, आपके जीवन में प्रगति होगी, आपके जीवन में पैसा आएगा, ये मेरी गारंटी है। तो क्या है वो चिन्ह? चमत्कारी चिन्ह है। परिवर्तन आता है ऐसे व्यक्ति के लाइफ में एक पार्टिकुलर समय में और बहुत गजब का परिवर्तन आता है। अभी इनकी भाग्य रेखा अड़तीस वर्ष से सक्रिय है, क्योंकि यहां पर इस बीच में थोड़ा गैप बन गया था। अड़तीस वर्ष से सक्रिय है और वहां पर एक बढ़िया सा त्रिभुज है, गजब। थोड़ा और क्लैरिटी में दूं, यहां पर से एक बढ़िया सा चतुर्भुज बना है और अड़तीसवें वर्ष से सक्रिय और जीवन के लास्ट तक सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग है। अगर आपने प्रयास नहीं छोड़ा तो अधिकारी भी बन सकते हो।
सूर्य रेखा जबरदस्त है, ये भी लगभग पैंतीस वर्ष के बाद ही अपना परिणाम, अपना फल देना था। उसके बाद देखा जाए तो एक पार्टिकुलर समय के बाद प्रोग्रेस रेखा ने कहाँ पीछा छोड़ा, मतलब जिंदगी में एक समय के बाद निरंतर तरक्की होगी, मतलब स्टेप बाय स्टेप नहीं, चार पाँच स्टेप तरफ तरफ के आप आगे बढ़ोगे। कहने का अर्थ है कि अगर आप दस रुपये कमा रहे हो तो अचानक पचास कमाओगे, अचानक फिर सौ कमाने लगोगे, फिर डेढ़ सौ, ऐसे करके ग्रोथ होगी आपकी। तो ये जो चिन्ह बने ना, ये होगी तरक्की के चिन्ह, और आपके जीवन में इसका ग्रोथ अड़तीसवें वर्ष की आयु से दिखने लगेगा। एग्जैक्टली मैं थर्टी एट ईयर्स की एज से। वहां पर एक बुद्ध रेखा भी बन रही है, बहुत सार्थक नहीं है लेकिन बन रही है तो बेनिफिट कराएगी। बुद्ध पे खरी रेखा है, दिमाग बहुत तेज है, और ये कुछ यात्राओं के योग भी बन रहे हैं, तो जीवन में ये यात्राओं का भी सूचक बन रही है। जीवन रेखा अच्छी है तो इस प्रकार की जीवन रेखा एक स्वस्थ जीवन प्रदान करती है, अच्छी आयु प्रदान करती है, नो डाउट। प्लानिटरी कंडीशंस अच्छे हैं, शुक्र बढ़िया है, दोनों ही मंगल अच्छी कंडीशंस में है, लगभग लगभग प्लैनेट्स अच्छे स्थिति में है, तो इस बात को लेकर भी बिल्कुल चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ये भी जीवन में ग्रोथ को बताती है, जीवन में तरक्की को बताती है, ये श्योर है, ये हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो पॉजिटिविटी तो थी और पॉजिटिविटी अच्छी है, आगे जिंदगी में ग्रोथ होगा, आगे जिंदगी में तरक्की होगी, ये एकदम कंफर्म है। अभी हम विचार करेंगे नेगेटिव चीज की तरफ कि नेगेटिविटी क्या है। अब शुरुआती दौर से ना मुझे भाग्य रेखा तो दिखी, ठीक ठाक सी भाग्य रेखा दिखी, कोई विशेष गड़बड़ी भी नहीं था। बृहस्पति में थोड़ा ज़्यादा तनाव दिखा मुझे और जीवन रेखा पर राहु रेखाएँ ज़रूर नजर आई। तो ये मूल कारण था कि आप जिंदगी पर बहुत स्टेबल नहीं हो पाए, पैसा आया, खर्च हुआ, प्रोफेशन भी चेंज करने की स्थितियाँ उत्पन्न हुई होंगी, ये सब चलता रहा, पर जिंदगी अभी आगे चल रही है, आगे भी चलते ही रहेगी, नो डाउट। तो यहाँ पर ये चीज़ें मुझे दिख रही हैं कि कोई कोई दिक्कतें आपने ज़रूर महसूस की, कोई कोई परेशानी आपने ज़रूर महसूस की। जो परेशानी जुपिटर को लेके था, मैं प्रायः कहता हूँ अपने वीडियोस में, हमेशा कहता हूँ, कहता ही रहता हूँ कि अगर आपकी बृहस्पति गड़बड़ है तो आपको कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में दिक्कत होगा। अगर आप कुछ लाइफ में ग्रोथ करना चाहेंगे, प्रगति करना चाहेंगे तो आपको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। और अगर आप कोई बड़ी नौकरी में जाना चाहेंगे, कोई बड़ी सफलता प्राप्त करना चाहेंगे तो भी आपको समस्याओं का सामना ज़रूर से करना पड़ेगा, ये कन्फर्म है, ये श्योर है। तो जुपिटर गड़बड़ था, राहु रेखाएँ ऑब्स्टेकल वाली रेखा मानी जाती है, किसी भी व्यक्ति के हथेली पर अवस्थित होती है तो इसका यथाशीघ्र उपाय कर लेना चाहिए। अगर आप नहीं जान पा रहे हैं, नहीं उपाय करने में सामर्थ्यवान है, तो केवल और केवल महादेव को जल चढ़ाना शुरू कर दो, समस्याओं का सॉल्यूशन आपको मिलना शुरू हो जाएगा, आपकी जिंदगी पर चीजें अच्छी होनी शुरू हो जाएँगी। अगर राहु रेखा के प्रकोप की मैं बात कर लो तो जिंदगी पर तनाव देता है, जिंदगी पर परेशानी देता है, फाइनेंशियल लॉस देता है, पारिवारिक समस्याएँ देता है और साथ ही साथ आपके अंदर कंफ्यूजन्स को पैदा कर देता है, असमंजस की स्थिति को पैदा कर देता है, धन की हानि कराता है। ये सारी की सारी समस्याएँ राहु रेखा कराती है। राहु रेखा के समय में आप जिंदगी पर किसी ग्रोथ की उम्मीद ना करें, केवल जिंदगी चल जाए इस बात को लेकर आगे बढ़ते रहें।
तो यहाँ पर से ये चीज़ें मुझे दिखी, तो दो मूल और मेजर कारण थे। लेकिन मैं कह रहा हूं अड़तीस के बाद ग्रोथ है, आप खुश हो जाइए। आप तनावग्रस्त हैं तो आप तनाव से मुक्त हो जाइए, क्योंकि मुझे कोई विशेष दिक्कत नहीं दिख रहा है, मुझे कोई विशेष परेशानी दिख रही है, इवन मुझे क्रोध दिख रहा है। जो व्यक्ति आपके लिए आज कह रहे हैं ये कुछ नहीं कर रहा, कल वही व्यक्ति आपके लिए कहेंगे ये बहुत कुछ कर लिया, ये बहुत कुछ कर पा रहा है, ये बहुत कुछ कर लेगा। तो आइए देखते हैं जीवन रेखा से क्या बताई जा रही हैं बातें। ये होगी आपकी माइंड रेखा, ये होगी आपकी जीवन रेखा। काफ़ी इंडिपेंडेंट नेचर के आप बचपन से ही रहे हैं। ऐसे व्यक्ति बहुत स्वतंत्र ख्यालात के रहते हैं, अपने हिसाब से चलते हैं, चाहे वो ख्यालात इनके गलत हों या सही हो, इससे विशेष फर्क नहीं पड़ता। बस ख्यालात जरूरी है, थिंकिंग ज़रूरी है, भावनाएं ज़रूरी हैं, करेंगे तो अपने ही मन का। ये कभी कभार नेगेटिव होता है और ख़राब समय में प्रायः ही नेगेटिव होता है, क्योंकि आप खराब समय में सही निर्णय कैसे ले सकते हैं, और अच्छे समय में तो खराब निर्णय भी सही हो जाते हैं। क्या बात है। तो ये चीज़ समझ गए आप। तो आगे देखते हैं हम। तो यहाँ पर देखिए, ये कुछ आपकी राहु रेखाएं हैं, ये थोड़ा तनाव देती है, बचपन से ही रही है आपको, लगभग ग्यारह वर्ष की ही आयु से। एक और राहु रेखा उन्नीस बीस वर्ष की आयु में थे, इक्कीस में एक तरक्की था, बाईस में एक दिक्कत था, फिर तेईस में तरक्की थी, चौबीस में एक दिक्कत था, फिर राहु रेखाओं ने पीछा नहीं छोड़ा। कितनी साल तक, कब तक? ये लगभग आपके तैंतीस, लगभग आपके पैंतीस तक तो है, पैंतीस से छत्तीस तक तो है। अब अड़तीस में एक तरक्की का योग बने हैं जो कि बहुत बड़ा ग्रोथ मिलेगा। फिर एक लगभग बयालीस में बना है, फिर एक पैंतालीस में है, फिर एक लगभग आपके अड़तालीस में, फिर एक पचास में है। पचास के बाद एक यात्रा लगभग चौवन के आसपास, उसके बाद भी जीवन रेखा अच्छी है। तो लगभग अड़तीस वर्ष की आयु के बाद से जिंदगी पर तरक्की होगी, जिंदगी पर ग्रोथ होगा। प्रयासों में सार्थकता और ले आए, प्रयासों में सार्थकता और ले आए ताकि आप जिंदगी पर आगे और बढ़ पाए। तो चलो जी, ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी, नेगेटिव और इनके क्वेश्चंस। अब इनके तरीका हम जनरल अध्ययन करेंगे, चीज़ों का स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखें, सीखें, समझे। अब इसके बाद की जीवन में एक स्टेबल इनकम आपकी हो जाएगी। अड़तीसवें वर्ष की आयु के बाद हल्की फुल्की समस्याएं भी आएंगी तो इनकम रहेगा, पैसा रहेगा, तो मुसीबत खत्म होता चला जाएगा। मुसीबत से लड़ लेंगे, लड़ के आगे बढ़ जाएंगे। ऐसा थोड़ी अमीर व्यक्ति की ज़िंदगी में मुसीबतें नहीं आती, सभी के ज़िंदगी में आती हैं। बस धन आना चाहिए मुसीबत से लड़ने के लिए, बस इतना ही कंसेप्ट रखो। अभी इनके लाइफ, आप इनकी ज़िंदगी के अध्ययन करेंगे इनके हथेली के अध्ययन की तरफ से। तो यहाँ पर से ये देख लीजिए, स्क्वायर पाम है, जनरल अध्ययन करेंगे, जो भी चीज़ें छोटी बनी है बता देता हूँ। प्लानिटरी कंडीशंस ठीक है, राज्यों कारक हथेली है, सैंतीस वर्ष की आयु में स्टेबल ना होने के बावजूद भी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। गुलाबी धन को अट्रैक्ट करती है, थंब स्ट्रांग है, एक लाइन है, अपने दम पर करना चाहते हैं और करते भी हैं। डिजायर्स के बड़े अच्छे लाइन से महत्वाकांक्षी तो हैं, बढ़िया थंब है, तो ऐसे व्यक्ति लंबे कटकाठी के होते हैं, साथ ही साथ बहुत ईमानदार प्रवृत्ति के होते हैं। इच्छा शक्ति भी बड़ी अच्छी है, करने की बड़ी तीव्र इच्छा है आपके अंदर। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार हैं, थोड़े इंट्रोवर्ट ज़रूर हैं, लेकिन हाँ फिंगर पर खड़ी रेखा ज़्यादा है, तो दिल के अच्छे हैं, मिलनसार स्वभाव के। इंट्रोवर्ट बचपन में होंगे पच्चीस छब्बीस साल तक। अटेंड कर रही अच्छी धार्मिक आस्था, सेंटर फिंगर लंबी मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुद्ध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल है। अगर आगे देखा जाए तो यहाँ पर कुछ लाइन्स है, तो थोड़ा धोखा मिला, बाकी थोड़ा दबाव है, उपाय दूंगा।
माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, इंडिपेंडेंट है, तो ठीक है, आप तो इंडिपेंडेंट चले आगे भी चलते रहिए, क्योंकि अब वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, ओवर कॉन्फिडेंस पर निर्णय मत लेना। हृदय रेखा पर भावुकता दिख रही है मुझे, आगे हृदय रेखा भी ठीक है। विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, बैलेंस ठीक है, दिल दिमाग के तंदुरुस्त है। ऐसे व्यक्ति से डिबेट में नहीं जीता जा सकता, क्योंकि ये अपने कंसेप्ट पर चलना पसंद करते हैं। टिंड यहाँ पर दबाव है, मेहनती तो है, बाकी ज़बरदस्त भाग्य रेखा सरकारी क्षेत्र से धन लाभ कोई बता रही है वो तो मिलेगा। कुछ यात्राओं का भी सूचक बन रही है तो यात्राएं भी रहेंगी। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है। सूर्य रेखा अच्छी है, यहाँ पर एक स्क्वायर साइन के साथ अड़तीस के बाद अच्छा बेनिफिट कराएगी। यहाँ भी एक ट्रायंगल बन रहा है, क्या बात है। पैतृक संपत्ति का अच्छा बुद्ध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है। सन्मर क्रिया अच्छी है तो अच्छे परिवार से है, जिंदगी अच्छी बीतती है। यहाँ पर थोड़े धोखे के योग थे तो नियंत्रण रखिएगा अपने भावनाओं पर और ट्रस्ट मत करिएगा। दोनों मंगल अच्छी स्थिति में है तो आप कहीं ना कहीं पराक्रमी हैं और मेहनती भी हैं और जल्दी ऐसे व्यक्ति को स्वास्थ्य की समस्या भी नहीं होती, क्योंकि दोनों मंगल बढ़िया स्थिति में है। यहाँ पर चंद्रमा पर ये लाइन्स इंडिकेट कर रहे हैं कि ऐसे व्यक्ति की यात्राएं जीवन में रहती है, नो डाउट। और ये आप चंद्र पर से रेखा मान लो हल्की हल्की बढ़ रही है तो बहुत सार्थक नहीं तो इसका फल नहीं आएगा। भाग्य रेखा 24 वर्ष से सक्रिय थी और चौंतीस से छत्तीस के बीच में दिक्कत था, उसके बाद ठीक है भाग्य रेखा। यहाँ भी एक त्रिभुज है तो माइंड रेखा की नेगेटिविटी को दूर कर रही है। बुद्ध रेखा भी बन रही है तो संभवतः आगे चल के आप व्यापार कर सकते हैं, नहीं तो आपके पास इतना धन आएगा कि आप जरूर बचा पाएंगे। ये वाली स्थितियों को ये बता रही है। इसके पहले कि बहुत सार्थक बुद्ध रेखाएं नहीं थी तो इसका फल और दुष्परिणाम नहीं आता है। जीवन रेखा अच्छी है, दीर्घायु है, लग्जूरियस लाइफ के योग बने वो तो रहेगा। स्ट्रेस भी है जीवन में, स्ट्रेस भी रहा है, काफ़ी स्ट्रेस रहता है, इतनी हार्ड स्ट्रेस रेखा है, पैंतीस साल तक स्ट्रेस तो रहता ही है। मनी मैनेजमेंट फिर ठीक है, समझदार है, इनफ समझदार है पैसा कमाने के लिए और कमा भी लेते हैं। शुक्र प्रबल है, कंफर्टेबल लाइफ रहती है। मंगल रेखा शानदार है। ये कुछ टेंशन के लाइन ज़रूर है, इंसान थोड़ा चिंतामयी स्वभाव के होते हैं या चिंता करते हैं, वो समय के साथ खत्म हो जाता है। बाकी शुक्र और आपका शुक्र और मंगल बढ़िया है तो ज़िंदगी कंफर्टेबल तो रहती ही है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे हस्त रेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।